तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? और मैं आज आपके लिए फिर से एक वीडियो लेकर के आया हूँ। Software से रिलेटेड एक वीडियो है और जैसा कि मैं आपके लिए हमेशा वीडियो लेकर के आता रहता हूँ, तो जल्दी से फटाक से मैं यहाँ पे इंट्रो करके दिखा दूँ। तो एक सैमसंग का हमारा फ़ोन है फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। सैमसंग का फ़ोन है और ये अनलॉक मतलब लॉक पे डला हुआ है, तो इसे हमें अनलॉक करना है। सैमसंग का ये ए फिफ्टी है, यहाँ पे मॉडल शायद ना दिखे। तो फ्रेंड्स ये फिफ्टी है, तो हम इसकी पहले तो पैटर्न फॉर्मेट करेंगे, Hard reset. Hard reset करने के बाद ये फ़ोन फ्रेंड चला जाएगा गूगल अकाउंट एफ आर पी पे चला जाएगा, तो इसकी एफ आर पी भी इजीली तरीके से हम रिमूव करेंगे। तो ये सैमसंग का ए फिफ्टी मॉडल है फ्रेंड्स। यहाँ पे जो देख सकते हैं, यहाँ पे पैटर्न लगा हुआ है यूज़र का और ये रॉन्ग बता रहा है। तो इसे हमें इसको अनलॉक करना है। तो अनलॉक जैसे हम इसको हार्ड सेट करेंगे, हार्ड सेट करने के बाद फ्रेंड्स इसमें Google account F R P bypass लग जाएगा। तो गूगल अकाउंट जो एफ आर पी बाईपास लगेगा, वो ट्रिक मैं आपको बिना सिम बिना ए पी के डाउनलोड किए आपको लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मैं इस वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी पर हेल्पफुल वीडियो है। इसकी जो एफ आर पी बाईपास है, मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं, इसकी F R P bypass without SIM method और विदाउट आपको यहाँ पे कोई ए पी के करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए फटाक से इसको हम एफ आर पी बाईपास करते हैं। तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, इसको जब हम बंद करते हैं तो इसका जो बंद करने के बाद हमारा जो ऑप्शन नहीं आता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ऑप्शन नहीं आता, ये ऑफ नहीं होता है प्रॉपरली तरीके से ऑफ नहीं होता है। तो इसको सबसे पहले तो लोग हार्ड सेट नहीं कर पा रहे, तो हार्ड सेट करने के लिए इसको सिंपली आपको इसको वॉल्यूम डाउन और पावर की को प्रेस करना है। वॉल्यूम डाउन और पावर की को एक साथ प्रेस करना है फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे वॉल्यूम डाउन और पावर की को आप एक साथ प्रेस करेंगे तो वहाँ पे आपका एक टैब खुल जाएगा पावर ऑफ का। तो बस सिंपली आपको यहाँ पे पावर ऑफ कर देना है, नहीं तो जल्दी से ये पावर ऑफ भी नहीं होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑफ हो भी नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ पे पैटर्न लगा हुआ है, तो ये ऑफ नहीं हो रहा है फ्रेंड। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑफ नहीं हो रहा है। तो इसको आपको वॉल्यूम डाउन और पावर की को प्रेस करके रखना है। वॉल्यूम डाउन और पावर की को आपको प्रेस करके रखना है। तो जैसे आप प्रेस करके रखेंगे उसके बाद आपको वॉल्यूम अप और पावर की को दबा के रखना है। वॉल्यूम अप और पावर की को आपको दबा के रखना है। जैसे आप वॉल्यूम अप, जैसे वो रिस्टार्ट होता है फ्रेंड्स, वैसे ही आपको वॉल्यूम अप, क्योंकि ज़्यादातर इसको हार्ड रिसेट ही लोग नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए मैंने हार्ड रिसेट का भी वीडियो बना दिया, क्योंकि हार्ड रिसेट नहीं कर पाते हैं तो हमारा वाइप डाटा नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको जाना है, मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, यहाँ पे आपका लिखा हुआ है वाइप डाटा फैक्ट्री रिसेट। आपको वाइप डाटा फैक्ट्री रिसेट पे पावर की को प्रेस करना है, फिर उसके बाद नीचे आना है, फैक्ट्री डाटा रिसेट पे पावर की को प्रेस कर देना है। तो जब जैसा ये प्रोसेस कर देंगे फ्रेंड, तो हमारा ये वाइप डाटा हो जाएगा क्लियरली। अब आपको यहाँ पे रिबूट सिस्टम नाउ पे क्लिक कर देना है। तो ये हार्ड रीसेट भी नहीं कर पाते हैं फ्रेंड्स, इसलिए मैंने सोचा कि हार्ड रीसेट भी एक बार बता दूं। जिन भाइयों को पता है तो वो एफआरपी का वीडियो देख लें, और जिसको एफआरपी भी पता है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, बट जिसको नहीं पता है वो वीडियो लास्ट शुरू से लेकर के लास्ट तक देखेंगे, तब जाके उनको प्रॉपरली समझ में आएगा कि हमें स्टेप बाय स्टेप क्या करना है। अभी थोड़ा सा बूट करेगा क्योंकि हार्ड रीसेट हुआ है, तो इसके बाद का आगे का प्रोसेस मैं फटाक से आपको दिखाता हूँ। इसमें गूगल अकाउंट एफआरपी लग जाएगी और एफआरपी लग जाएगी तो उसको कैसे बाईपास करते हैं बहुत ही ईजिली तरीके से मैं यहाँ पे यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ। इसको बंद करने का आपको फ्रेंड मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ, वॉल्यूम डाउन और होम बटन को पहले आपको प्रेस करना है, जिससे कि ये एक बार रिस्टार्ट होगा, और जैसे रिस्टार्ट होता है तो उसके बाद वॉल्यूम अप और पावर की को आपको प्रेस करके रखना है, तो ये रिकवरी मोड पे चला जाएगा। जब तक रिकवरी मोड पे नहीं जाएगा तब तक हमारा फ़ोन हार्ड रीसेट नहीं होगा। तो चलिए बने रहे वीडियो में, मैं आपको जैसे ही हो जाता है मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये वही फ़ोन था, जैसे कि आपने देखा इसको हमने हार्ड सेट किया, ये वही फ़ोन था आपके सामने, ये लाइव कर रहे हैं यहाँ पे। और ये देख सकते हैं, अब इसको देखते हैं इसमें एफआरपी लगी कि नहीं लगी। अगर एफआरपी नहीं लगी रहती तो फाइनली हम इसे डायरेक्टली स्टेप बाय स्टेप आगे कर देते तो अनलॉक हो जाता। तो चलिए देखते हैं इसमें एफआरपी लगी कि नहीं लगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये स्किप का बटन नहीं आ रहा है, स्किप का बटन नहीं आ रहा है। अगर स्किप का बटन आता तो इसमें गूगल अकाउंट एफआरपी नहीं लगी है। तो फ्रेंड इसमें एफआरपी लगी हुई है, तो चलिए फटाफट इसको हम बाईपास करते हैं और बाईपास करके आपको दिखाते हैं और कैसे क्या करना है वो सारा प्रोसेस आपको अपने पीसी में करके दिखाने वाले हैं। यहाँ पे विदाउट सिम और विदाउट एपीके आपको यहाँ पे करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए फटाक से अपने पीसी में चलते हैं और करके आपको दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने देखा यहाँ पे, और फटाक से देर न करते हुए यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं और <clears throat> सब कुछ यहाँ पे आपको करके दिखाने वाले हैं फ्रेंड। तो आप बस थोड़ा सा बने रहें और मैं आपको आपको एक एपीके के माध्यम से, जैसा कि आप देख सकते हैं हमेशा मैं आपके लिए जो वीडियो लाता हूँ कंटेंट लेकर के आता रहता हूँ। तो अब इसे फटाक से हम यहाँ पे एक एपीके के माध्यम से आपको यहाँ पे करके दिखाने वाले हैं, जो कि कुछ भी टाइम नहीं लगेगा फ्रेंड्स। और मैं इसमें वीडियो को लास्ट में तक ही आपको दिखाऊंगा इसकी एफआरपी। तो यहाँ पे <clears throat> हमारे पास एक एपीके है, सॉरी एपीके हमने कोई भी नहीं कर रहा है, हमने कोई भी सिस्टम से एपीके हम डाउनलोड नहीं कर रहे हैं। हम इसको आपके सामने लाइव ही करके दिखाएंगे। ये वो वही फ़ोन है जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। तो चलिए हम इस सैमसंग एफआरपी टूल को खोल लेते हैं, सैमसंग एफआरपी टूल को खोल लेते हैं फ्रेंड्स। अब उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी का मतलब कुछ भी नहीं करना है। अब सिंपली आपको फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बता दूँ, ये डाटा केबल आपको इन कर देना है, आपको होम स्क्रीन पे ले जाना है, इसको होम स्क्रीन पे ले जाना है। होम स्क्रीन पे ले जाने के बाद इसको आपको डाटा केबल को सिंपली इन कर देना है। हमने डाटा केबल यहाँ पे आप लगा दिया है और यहाँ पे आप देखेंगे ड्राइवर भी हमारा डिटेक्ट हो जाएगा। उसके बाद सिंपल आपको फ्रेंड इसमें क्या करना है, हमेशा की तरह इसमें आपको वाईफाई कनेक्ट कर देना है। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद आपको सिंपल यहाँ पे FRP bypass पे क्लिक कर देना है, ओके कर देना है। अभी फ़ोन डिटेक्ट करेगा, मैं आपको सामने ही लाइव करके दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स। ये हमारा फ़ोन डिटेक्ट कर रहा है। अब इंस्टॉल ड्राइवर और लॉन्चिंग ब्राउज़र इवेंट, और ये देख सकते हैं यहाँ पे यस का बटन आ चुका है। जैसा कि मैं आपको नहीं दिखा पाया था, मगर यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू का आ चुका है। और मैंने अगली वीडियो में नहीं दिखाया था ए ट्वेंटी में, पर इसमें आप देखेंगे जैसे उसमें क्लिक किया ये हमारे यूट्यूब पे खुल गया फ्रेंड्स। ये हमारा यूट्यूब पे खुल गया है, क्योंकि मैं ये ए ट्वेंटी में नहीं दिखा पाया था क्योंकि वो वेबकैम के इशू था, इसलिए मैंने ए ट्वेंटी में नहीं दिखा पाया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं और बहुत ही ईजी तरीके से हमारा यहाँ पे यूट्यूब आ चुका है। अब इसे सिंपल ही फ्रेंड्स हमें क्या करना है वो मैं आपको करके यहाँ पे दिखाता हूँ। अब, अब, अब आपको फ्रेंड्स यहाँ पे इसमें आपका वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए, तो मैं वाईफाई कनेक्ट करूँगा और आपको वो प्रोसेस दिखाऊंगा। और एफ आर पी बाईपास हमारी हो चुकी है, कोई भी पीके नहीं, कुछ भी नहीं फ्रेंड्स, ये हमारी एफ आर पी बाईपास हो चुकी है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट हमारी एफ आर पी बाईपास हो चुकी है। तो चलिए इसका आगे का प्रोसेस हम फटाक से आपको दिखाते हैं कि हमारा बाईपास सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ। तो फ्रेंड अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लगा है। तो फटाक से चलिए मैं वहाँ पे करके दिखा देता हूँ आपको, क्योंकि मैं अगर इस फ़ोन इसमें करके दिखाऊंगा तो आपको क्लियर कट समझ में नहीं आएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे वाईफाई वाईफाई कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे मैं नेक्स्ट करूँगा, तो नेक्स्ट करूँगा, क्योंकि मैं कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ अपने चैनल में। जो भी वीडियो होती है हमारी जेन्युइन वीडियो होती है। तो ये अब थोड़ा सा अपडेट कर रहा है, ये सीधा भी क्रोम खोल देगा फ्रेंड्स, क्योंकि हमने जो ये ए पी के यूज़ किया था, ये जो हमने यहाँ पे एक टू, टूल यूज़ किया था उसमें ये डायरेक्ट यूट्यूब को खोलता है। मैंने पहले भी वीडियो में मेंशन किया हुआ है, अगर आपका डायरेक्ट एफ आर पी नहीं हटता है पर एक बार ज़रूर आपको ट्राई करना है, बैक जाना है, आपको यूट्यूब पे आ जाएगा, फिर उसके बाद आपको वाईफाई कनेक्ट करना है, फिर जाके एक बार चेक करना है कि आपका एफ आर पी रिमूव हुआ कि नहीं हुआ। बहुत से टेक्नीशियन चेक नहीं करते हैं, इसलिए उनका एफ आर पी रिमूव नहीं होता है। तो चलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है यहाँ पे। और तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो स्किप का बटन था वो आ चुका है। और मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए हमारा जो ये गूगल अकाउंट वेरीफाई खुल चुका है। ये हमारा स्किप का बटन यहाँ पे कॉर्नर पे दिख रहा होगा फ्रेंड्स आपको। मैं यहाँ पे और थोड़ा सा, क्योंकि ये कैमरे के थ्रू है, मैं फटाक से भी मोबाइल के थ्रू भी आपको दिखा दूंगा। तो जो हमारा ये स्किप का बटन है ये आ चुका है फ्रेंड्स, ये हमारा स्किप का बटन आ चुका है। और जैसे ही हम इसे स्किप बटन पे क्लिक करेंगे ये हमारा आगे का प्रोसेस हो जाएगा। तो मैं थोड़ा सा आगे का प्रोसेस आपको फटाक से अपने फ़ोन में दिखा देता हूँ और उसके बाद आपको अगर अच्छा लगे तो ज़रूर बताइएगा।
तो चलिए, जो आपने देखा था यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए हमारा स्किप का बटन आ चुका है और स्किप अगर हमारा ये आ चुका है फ्रेंड, तो मतलब हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये हमारा जॉब डन हो चुका है। और ये देख सकते हैं एक्सेप्ट, और इसे हमें करना है स्किप, और इसे हमें करना है स्किप एनीवेज, और इसे हमें करना है ओके।
अब ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये डाटा केबल से लगा ही हुआ है। ये हमारा जो APK था, मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये जो हमारा ये एक ऐप है, एप्लीकेशन है <clears throat> जो कि कोई भी हमने इसमें एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया है। यहाँ पे स्किप कर देंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो फ्रेंड प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर, अगर आपको अच्छा वीडियो लगा हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने टेक्निकल फ्रेंड के साथ। देखते हैं, मैंने कोई भी फेक वीडियो बनाने की कोशिश नहीं की है, जितना हो सके, क्योंकि आप जैसे ही यूट्यूब कनेक्ट हो जाता है उसमें मैं कह रहा हूँ कि ये सब में काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर <coughs> आपने जैसे यूट्यूब, ये इस ऐप का काम है, इस एप्लीकेशन का काम है फ्रेंड, मैं बताना चाहूँगा इस एप्लीकेशन का काम ओनली फॉर यूट्यूब खोलना है, ये बाईपास नहीं कर रहा है। तो आपको जैसे यूट्यूब खुल गया तो आपको एक बार बैक जा करके फिर से चेक करना है कि आपका स्किप बटन आ रहा है कि नहीं, क्योंकि वहीं पे हम नहीं चेक करते हैं। और हमारा, क्योंकि मैंने ए ट्वेंटी भी दिखाया, क्योंकि जिस भाइयों को लग रहा होगा कि ए ट्वेंटी का फेक वीडियो है, इसलिए मैंने एक बार ए फिफ्टी का भी वीडियो बना दिया। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ए फिफ्टी का वीडियो भी हमने यहाँ पे रिसेंटली तरीके से बना दिया है। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
This ain't over. You know that.